दोस्तों, आज मैं बना रही हूँ आटे की चकली और ये चकली बहुत ही टेस्टी बनती है, ना मैदा होता, ना सूजी, ना बेसन और बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है। तो मैंने लिया छोटा सा टिफ़िन। आपके पास कोई भी टिफ़िन हो उसके ऊपर आप कपड़ा रखिए और कपड़ा रखने के बाद उसमें आटा डालकर हम इसको बंद कर लेंगे। तो ध्यान रखना, जो कपड़ा है वो हमें कॉटन का नहीं लेना है, हमारे पास कोई भी जो कलर नहीं छोड़ता हो, बस कॉटन का नहीं होना चाहिए। उसके अंदर हम डाल के इसको बंद कर लेंगे। तो साथ में ही मैंने लिया है दाल। तो जितना मैंने आटा लिया है उतना ही मैंने दाल लिया है, दोनों क्वांटिटी बराबर रखी है। बस सिर्फ ये है कि अलग अलग भिगोया इनको, लेकिन एक ही कटोरी दाल लिया है। अब दाल को हम कुकर के अंदर डाल लेंगे और अभी इसके अंदर इतना ही हमें पानी डालना है जितना दाल डाल ली है। तो एक कटोरी भर के मैंने दाल डाल ली, एक कटोरी भर के ही मैंने इसके अंदर पानी डाला है, क्योंकि पानी एक्स्ट्रा हो जाएगा तो फिर गूंदने में दिक्कत आएगी। तो हमें उतना ही पानी डालना है जितनी दाल डाली है। और ऊपर से टिफ़िन इसके अंदर ही मैं रख दूँगी। इसके अंदर ये जो दाल जो हमारा आटा है वो पक जाएगा। तो मैंने मैदा नहीं लिया है और दोस्तों आटा लिया है। और अभी ती, तीन सीटी लगाया है। तीन सीटी के बाद हमारी दाल वो अच्छे से पक चुकी है। अभी मैं आपको खोल के दिखाती हूँ, तो आप देख सकते हैं टिफ़िन के ऊपर भी ये दाल लग रही है, लेकिन अभी इसको हम अलग से निकाल लेंगे। और आपको दाल दिखाती हूँ। दाल हमारे अच्छे से पक चुकी है, देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से मैश हो रही है। और अभी ये जो आटा है उसको हम निकाल लेते हैं। तो इसमें हमारा आटा भी है वो अच्छे से पक जाता है, कच्चा नहीं रहता और बहुत ही क्रिस्पी ये टिकली बन के तैयार होती है, बहुत ही अच्छी बनती है। अगर आपने एक बार बना लिया तो मेरा यकीन मानिए आप इसको बार बार बनाएंगे और बहुत ही टेस्टी बनती है। तो अभी इसको मैंने अच्छे से मैश कर लिया, अच्छे से हाथों से इसको मिक्स कर लिया है, लेकिन अभी इसमें थोड़ी थोड़ी गांठें बची है। तो अब हम इसको छलनी से छान लेंगे। तो अभी मैंने दूसरा बर्तन ले लिया, उसके ऊपर छलनी रखी है और अब इसको हम अच्छे से छान लेंगे। जो इसके ऊपर गांठें रह जाती है उसको भी अच्छे से मसल लेंगे तो सारा आटा हमारा अच्छे से छन जाता है, बहुत अच्छे से ये सारा आटा निकल जाता है। तो अभी मैंने आटे को भी अच्छे से छान लिया है। तो देख सकते हैं कितना स्मूथ और कितना ये अच्छे से पक के ये तैयार हुआ है, बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहता, ना ये कोई हार्मफुल रहता है। बहुत ही अच्छी रेसिपी बनती है और बच्चों के लिए बहुत ही अच्छी रहती है रेसिपी।
तो अभी इसको मैंने जो दाल थी उसको भी इसके अंदर, आटे के अंदर डाल लिया है। अब इसको हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। तो साथ में मैंने डाला है हल्दी पाउडर, नमक और मिर्च। तो आप ये टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। हल्दी आप कम ही डालें, बस हमें कलर के लिए चाहिए। नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल लें, लेकिन इसके अंदर थोड़ा तीखा ही अच्छा लगता है। तो आपको जैसे भी पसंद हो, तीखा या फीका। और साथ में मैंने तिल डाला है, तो मैं दिखाना भूल गई दोस्तों, मैं बाद में दिखा रही हूँ। तो तिल मेरा देसी है, तो तिल हमें थोड़ा अच्छे से डालना है। तिल से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और अब इसको अच्छे से मैंने मैश करके ना, इसको मैं धीरे धीरे करके थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आटा गूंद लूँगी। थोड़ा थोड़ा पानी डालना है, एकदम पानी डालने से पतला हो जाएगा तो हमारा जो टिक्की है वो बनती नहीं है। तो अभी इसको मैंने अच्छे से आटा गूंद लिया है। बस इसको हमें अच्छे से मैश कर लेना है ताकि इसके अंदर कोई गुठली वगैरह ना बचे। वैसे गुठली बचती नहीं है क्योंकि आटा भी हमने छान के लिया है और दाल भी हमारे अच्छे से पक चुकी है। तो मैंने ये मोल्ड लिया है, ये जो नमकीन बनाने का मोल्ड होता है उसके अंदर ये अलग ही जो इसका छेद होता है ये अलग ही आता है। इसमें कई प्लेटें आती है। तो मैंने ये चकली वाली प्लेट लिया है, इसको सेट कर लिया। अब इसके अंदर हम तेल लगा लेंगे ताकि हमारा आटा है वो अच्छे से चिपके नहीं इसके अंदर। और अभी हाथ में मैंने तेल लगा लिया और अब इसको गोल गोल करके इसके अंदर डाल लेंगे लंबा करके। तो इसको हम अच्छे से फिल कर लेंगे। तो मैं इसको अच्छे से पूरा भर लूँगी और इसके अंदर बहुत ही अच्छी बनती है। आप कोई भी इसके अंदर शेप दे सकते हैं, इसमें पाँच छः तरह की शेप आती है, जो आपकी मर्जी हो वो शेप आप दे सकते हैं इसमें। और इसको हम ऊपर से खींच लेंगे ताकि इसको निकालने में आसानी रहे। और इसको मैंने भर के इसको बंद कर लिया। अब इसकी हम गोल गोल चकली बना लेंगे। बस हाथ से थोड़ा थोड़ा सेट करते रहना है, थोड़ा दूर दूर हो जाती है। इसको अच्छे से सेट कर लिया और सारी चकलियाँ हमें ऐसे बनाकर तैयार करनी है। बहुत ही अच्छे से बनती है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती है। और आप मैदा की बना सकते हैं, पर मैदा क्या है थोड़ा सा मतलब मैदा खाने में अच्छी नहीं रहती, इसलिए मैं आटे की बनाती हूँ। मैदा और आटे में कोई फ़र्क नहीं रहता। ये बहुत ही अच्छी बनती है, बहुत ही क्रिस्पी बनती है और बहुत ही अच्छी बनती है। अगर आपने इसको हम कई दिनों तक बना के रख सकते हैं।
बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती। तो अब इधर मैंने तेल गरम कर लिया है और अभी सारी chakli हम धीरे धीरे करके इसके अंदर डाल लेंगे। जितनी chakli हमारे इसके अंदर आती है, हम उतनी chakli इसके अंदर डाल लेंगे। और देख सकते हैं इनका कलर कितना धीरे धीरे का कलर इसका अच्छा आ चुका है। तो इसका पकने का एक तरीका है, जब इसके अंदर झाग ख़त्म हो जाए तो ये हमारी chakli पक्के तैयार हो चुकी हैं, ऐसे तैयार हो जाती हैं। मतलब झाग ख़त्म होते ही chakli तैयार होती हैं। आप देख सकते हैं, मैंने इसको थोड़ा सा फास्ट करके दिखाया है क्योंकि ज़्यादा लंबा वीडियो बन रहा था। तो अभी मैंने दोनों बार इसको डाल के अलग अलग से इसको निकाल लिया है और बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार हुई है, बहुत ही अच्छी ये बनती है। दोस्तों, अगर रेसिपी पसंद आई हो तो शेयर करें, कमेंट करें, लाइक करें। और मैं आपको दिखाती हूँ, बहुत ही क्रिस्पी बनकर ये तैयार हुई है। तो देखने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।